बच्चों अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं एक्सरसाइज 9.1 का सम नंबर 4, जिसमें इंफॉर्मेशन कुछ इस तरह है। Angle of elevation of top of a tower from a point on a ground which is 30 meter away from the foot of a tower. तो बच्चा ये लैंग्वेज से आप क्या समझे, तो आपके दिमाग में आना चाहिए कि जो ऑब्जेक्ट की बात हो रही है वो टावर से 30 मीटर दूर है। समझ में आया? और आगे चलते हैं, इस 30 डिग्री और वो डिग्री कितनी है 30 degree. Find out the height of a tower. बच्चा समझो, फिर से एक बार बोल रहा हूं, यहाँ पे दिया हुआ है कुछ इस तरह, तो यहाँ पे बोला हुआ है ये टावर है ABC, तो AB tower लिख देंगे। दूसरी बात आपको बोला गया है कि बच्चा यहाँ पे 30 डिग्री है और B से C का डिस्टेंस, टावर से लेके ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस 30 मीटर है। तो बच्चा हर बार की तरह हम लिखते हैं वो पहले लिख लेते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। तो बच्चों देखो क्या लिखा, let BC be the height of the tower. तो सबसे पहले क्या बोलेंगे, तो आप बोलोगे सर यहाँ BC नहीं है, AC AB है। AB is the height of a tower which is standing on the ground. Let A be the point on the ground which is 30 meter away. मतलब आप बोलो, तो बच्चों पढ़ना शुरू करते हैं। Let AB is the height of a tower, मतलब AB जो है वो हाइट ऑफ अ टावर है, which is standing on the ground, वो ग्राउंड पे है। उसके बाद let the B be a point on a ground which is 30 meter away from the foot of a tower, tower से 30 मीटर दूर है। अभी आपको पूछा गया है कि सर आपको ढूंढना है हाइट ऑफ अ टावर, जिसको बोलेंगे AB, आपको ढूंढना है। तो आप बोलोगे सर हमारे पास ये परपेंडिकुलर है और ये बेस है, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस मतलब ये आपका ये वाला काम होगा। तो आप बोलोगे सर करना शुरू करते हैं। सबसे पहले tan 30 बोलेंगे, कितना बच्चा tan 30, क्या लिखेंगे, तो परपेंडिकुलर हमारे हिसाब से AB है और बेस जो है वो BC है। तो यहां पे लिखेंगे 1/√3, AB की जगह आप बोलोगे सर AB ही रहेगा, BC की जगह बच्चा आप बोलोगे 30 होगा। क्रॉस करते हैं 30/√3 is equal to AB। तो आप बोलोगे सर ये तो आगे बढ़ेगा नहीं क्योंकि अपॉन में √3 है, तो आप बोलोगे सर मल्टीप्लाई कर देते हैं, रैशनलाइज कर देते हैं, √3 इंटू √3 दोनों ऊपर नीचे कर दिया तो ये हो गया 3, ये 3 इंटू 30, तो आप बोलोगे सर ये हो जाएगा 10, तो 10 into √3 is equal to AB।
तो आप बोलोगे सर ये जो पॉइंट आएगा यहाँ पे जो ध्यान में रखना है, हाइट ऑफ अ टावर कितनी होगी बच्चा, तो आप बोलोगे सर 10 इंटू √3। इसके साथ बच्चों हमारा ये पॉइंट खत्म होता है। शांति से ये प्रॉपर लिख दो। इसके रिलेटेड प्रैक्टिस रिलेटेड एक्सरसाइज आपको मिलेगी, थोड़ी प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है, तभी जाके आपको ज्यादा क्लैरिटी आएगी, समझने में आसानी होगी। शांति से ये लिख लो, उसके बाद हम आगे मिलेंगे।